नमस्कार दोस्तों, मैं vinay dev yadav। मेरा तो मानना यह है कि इस देश में एक बार के लिए सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं को टाला जा सकता है, निरस्त किया जा सकता है, उनकी तिथियों को आगे बढ़ाया जा सकता है, लेकिन आर्मी भर्ती प्रक्रिया एक ऐसी प्रक्रिया है जिसको बहुत समय के लिए टाला नहीं जा सकता। लेकिन आजकल कुछ ऐसा ही हो रहा है दोस्तों, जो देश के लाखों नौजवान सुबह चार बजे उठ करके आर्मी में जाने का सपना देखते हैं, संघर्ष करते हैं, इस वतन के लिए अपना सर्वस्व अर्पित करने का सपना देखते हैं, उन आर्मी के नौजवानों को, लाखों देश के नौजवानों को जो आर्मी में जाने की सपना देखते हैं, सपना सजोए हुए हैं, उन्हें अगर आर्मी की भर्ती देखने का मौका ही न मिले तो इससे बड़ा उनके लिए संकट, उनके लिए चुनौती, उनके लिए दुर्भाग्य क्या हो सकता है। ऐसा ही कुछ आजकल हो रहा है। पिछले दो वर्षों से इस देश में आर्मी की भर्तियाँ नहीं हुई। लाखों इस देश के नौजवान युवा भर्ती से ऑपरेज हो चुके हैं, उनकी उम्र अधिक हो चुकी है, वो घर में बैठे हैं इसी आस में, इसी उम्मीद में कि काश किसी दिन नोटिफिकेशन आ जाए और उन्हें आर्मी की भर्ती देखने का मौका मिले। दोस्तों, मैंने देखा है कि कोरोना के संक्रमण काल में सरकारों ने दावा किया कि वो कोविड की वजह से आर्मी की भर्तियाँ नहीं करा पा रही है, लेकिन कोरोना के काल में आपने देखा होगा कि सभी प्रकार की परीक्षाएँ आयोजित हुई, उनकी जो एग्जाम थे वो भी कंडक्ट किए गए, लेकिन armybharti को रोक के रखा गया। दोस्तों, इस देश में चुनाव भी आयोजित हुए, हजारों लाखों रैलियाँ भी आयोजित हुई, देश के कोने-कोने में पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव हुए, संपन्न हुए, विधायक बने, मुख्यमंत्री भी बने, उनका शपथ ग्रहण भी हुआ, लेकिन इस देश में आर्मी की भर्ती नहीं निकली। ये सबसे बड़ी चुनौती है। मैं इस पीड़ा को इसलिए नहीं कह रहा हूं कि मुझे कोई पब्लिसिटी करनी है, लेकिन आज इस देश में सारे काम को रोक देना चाहिए। अगर सरकारों से नहीं हो रहा है तो आखिर तुम्हारी रक्षा कौन करता है? तुम्हारी रक्षा इस देश का नौजवान करता है। वो नौजवान जो अपना खून पसीना बहा करके सरहद पर खड़े होकर के तुम्हें सुरक्षित करता है इस देश की चार दीवारी के अंदर। लेकिन उन नौजवानों के लिए भर्ती को लेकर के कोई मापदंड की प्रक्रिया आयोजित नहीं कराई जा रही है। क्यों आखिर फिजिकल की डेटें नहीं आ रही, तिथियाँ नहीं हो रही हैं? जिनके फिजिकल दो साल पहले हो गए तो उनकी आज दिन तक एग्जाम की कोई तिथियाँ निश्चित नहीं हुई। आखिर क्यों और क्या वजह है? आखिर ऐसा कौन सा संकट इस देश पर आन पड़ा है कि इस देश में नौजवानों को आर्मी में जाने का जो सपना देख रहे हैं उनके लिए आर्मी की भर्तियाँ आयोजित नहीं कराई जा सकती हैं? क्या कारण है, क्या वजह है? आखिर कब तक कोविड का बहाना चलता रहेगा? आखिर कब तक ये नौजवान अपने कैरियर से हाथ धोते रहेंगे? और ये कोई ऐसी परीक्षा नहीं है जिसमें नौजवानों को बैठना है, जिसमें नौजवानों को कोई ऑफिस का वर्क करना है, सरहद की रक्षा करनी है। और इसलिए सरहद की रक्षा हेतु जब देश के नौजवान खड़े नहीं होंगे तो आखिर कैसे सरहद की रक्षा होगी? इसलिए मैं सरकारों से भी ये निवेदन करूँगा, अपील करूँगा, मैं किसी को कटघरे में खड़ा नहीं कर रहा हूँ, किसी पर आरोप प्रत्यारोप नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं एक आह्वान कर रहा हूँ। इससे बड़ा दुर्भाग्य और इससे बड़ा बुरे दिन क्या हो सकते हैं कि आर्मी के नौजवानों को भूखे पेट बैठ करके जंतर मंतर पर आंदोलन करना पड़ा, लाठियां खानी पड़ी, उनके खिलाफ एफआईआर आयोजित कराई दी गई, आखिर क्यों, आखिर क्या चुनौती ऐसी आन पड़ी है? अगर कोई समस्या है तो देश की जनता के सामने लाना चाहिए, नहीं तो मैं एक ही अपील करूंगा इस देश की सरकारों से भी और जो भी लोग इस वीडियो को सुन, वीडियो को सुन रहे हैं, मैं आप सबसे आग्रह करूंगा कि प्लीज़ देश के नौजवानों के साथ खिलवाड़ मत करो। आर्मी के नौजवान जो बच्चे सुबह उठ कर के चार बजे संघर्ष कर रहे हैं सड़कों पर, हरियाणा में, पंजाब में, उत्तर प्रदेश में, उत्तराखंड में, आखिर उनके भविष्य के साथ खिलवाड़ मत करो। निकाल दो आर्मी की भर्तियां, ऐसी कोई मजबूरी नहीं है। एक बार के लिए कंस्ट्रक्शन का काम देश में हो, सड़कें बने ना बने, बड़ी बड़ी बिल्डिंगें खड़ी हो ना खड़ी हों, आखिर किसके लिए? जब देश की सीमा ही सुरक्षित नहीं होगी तो कौन चलाएगा इस देश को? कौन करेगा इन सड़कों की सुरक्षा और इन बड़ी बड़ी बिल्डिंगों की सुरक्षा? कौन करेगा इस राष्ट्र की सुरक्षा? इसलिए आर्मी की भर्तियां कराई जाएं और जल्द से जल्द उनकी तिथियां घोषित करी जाएं। नौजवान ऑबरेज हो गए और मैं अपील करना चाहता हूं कि कम से कम उनको दो साल की छूट दी जाए, दो साल की छूट दी जाए, क्योंकि पूरा दो वर्ष का कालखंड गुजर गया, भर्तियां नहीं हुई, लड़के ऑबरेज हो गए। और बीस लाख से ज़्यादा संख्या ऐसी है जिनको तत्काल प्रभाव से आर्मी में जाना है। बहुत बड़ी तादाद हो चुकी है। नौजवान घर में बैठे हैं, क्या किस तरीके किस परिस्थितियों से वो गुजर रहे होंगे, स्ट्रेस में हैं, कई नौजवानों ने सुसाइड कर लिया। आखिर क्यों क्यों सरकारें नहीं चेत रही हैं? इसलिए मैं आग्रह करना चाहता हूं कि प्लीज़ आर्मी की भर्तियां आयोजित कराई जाएं इस देश में। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरा यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब करना और इसको शेयर भी करना, जन जन तक आवाज़ पहुंचा पहुंचाना।